नमस्कार। NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम, इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। आज मेरी नज़र को सप्लीमेंट करने के लिए मेरे साथ हैं बहुत वरिष्ठ इतिहासकार मृदुला मुख़र्जी, जो जवाहरलाल nehru यूनिवर्सिटी में इतिहास पढ़ाती थी मॉडर्न इंडियन history की, और nehru मेमोरियल म्यूज़ियम और लाइब्रेरी की डायरेक्टर भी रह चुकी हैं। बात हम करेंगे अभी हाल में बांग्लादेश में जो घटनाएँ हो रही हैं, इसको लेके पूरे जो दक्षिण एशिया का जो रीजन है इसमें काफ़ी उथल-पुथल है। कहा जा रहा है कि क्रिया प्रक्रिया की का दौर देखने को मिल रहा है। मतलब जो जहाँ पे मेजॉरिटी है, जिस जो कम्युनिटी जहाँ पे मेजॉरिटी में है वहाँ के माइनॉरिटी पे हमला हो रहा है। हिंदुस्तान में एक तरह से मेजॉरिटेरियन एपिडेमिक छाया हुआ है पिछले कई सालों से, तो उसमें ये एक तरह से नीटली फिट कर जाता है कि बांग्लादेश में अगर वहाँ के अल्पसंख्यक हिंदुओं पे हमला हो रहा है तो यहाँ के जो अल्पसंख्यक हैं उन पे हमला होना बिल्कुल जायज़ है। अगर गुड़गांव में कोई जाके बोलता है कि भाई यहाँ पब्लिक में आप नमाज नहीं पढ़ सकते, तो ये बिल्कुल वैलिड पॉइंट है। हम कंटेम्प्रेरी कॉन्फ्लिक्ट और जो ये डिस्कोर्स है इसके बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन हम लोग पीछे चले जाएँगे, घड़ी को 75 साल पीछे ले जाएँगे, उस वक्त ले जाएँगे जब मोर और लेस तय हो जा रहा था कि हिंदुस्तान का बंटवारा अनिवार्य है, अनअवॉइडेबल है। मैं बात करूंगा आज noakhali की घटनाओं की। noakhali आज के बांग्लादेश का एक बहुत महत्वपूर्ण डिस्ट्रिक्ट है। वहाँ पे अक्टूबर 1946 में वहाँ की जो हिंदू कम्युनिटी थी उनके खिलाफ बहुत मेजर कम्युनल वायलेंस हुआ था। उस सिचुएशन में जब हिंदुस्तान में आज़ादी की नेगोशिएशंस हो रहे थे, तमाम नैरेटिव को छोड़ के, तमाम पॉलिटिक्स को छोड़ के महात्मा गांधी ने हिम्मत करके उन्होंने कहा मेरे लिए और कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, मेरे लिए जो एक यूनाइटेड इंडिया का जो विजन है उसको बचाने के लिए मेरे लिए noakhali जाना बहुत ज़रूरी है। और वो चले गए और वो वहाँ कई महीने रहे। फिर भी लेकिन ये जो चैप्टर था ऑफ रेट्रीब्यूशन, उधर का वायलेंस इधर पे, वो चलता रहा। उन सब तमाम चीज़ों के बारे में हम आज मृदुला मुख़र्जी से बात करेंगे। सबसे पहले तो जो आज हम अगर 75 साल पुरानी अगर बात को हम याद करें तो जो कॉन्टेक्स्ट है, हमको पता है कि अगस्त 1946 में कलकत्ता में डायरेक्ट एक्शन कॉल के बाद जिस तरह का एक नरसंहार हुआ था, उसके बाद से दौर चलता रहा।
गाँधी जी की आ, की बहादुरी या उनका जो विजन था, उनकी जो जील थी, आज के हिंदुस्तान में ऑब्वियसली मिसिंग है। तो हम इमीडिएटली उस पर नहीं आके हम समझना चाहेंगे कि किस परिप्रेक्ष्य में noakhali में दंगे भड़के थे। noakhali और तिपेड़ा जो दो ज़िले थे जो बिल्कुल आज के बांग्लादेश के ईस्टर्न पार्ट में जाके पड़ता है। तो ज़रा इसके बारे में इतिहास के पर्सपेक्टिव से ज़रा समझाइए कि क्यों महत्वपूर्ण है हमको इसके बारे में बात करना।
देखिए, महत्वपूर्ण तो इसलिए है क्योंकि जो बुनियादी सवाल उस वक़्त हमारे सामने थे सांप्रदायिकता का और सांप्रदायिकता जिस तरह उस वक़्त भड़की थी, फैली थी ज़ोरों से आ, कुछ उसी तरह के कॉन्टेक्स्ट में से हम गुजरते रहते हैं।
जी। जी।
वो चीज़ें ख़त्म नहीं हो गई।
कभी निकले नहीं बाहर, कभी निकले नहीं बाहर।
हम हम नहीं निकले उतार चढ़ाव रहे हैं बहुत।
जी।
आज़ादी के बाद हिंदुस्तान में जैसे खासकर गाँधी जी के असैसिनेशन के बाद एक इतना रिवल्शन हुआ था हिंदुस्तान में इंक्लूडिंग उन लोगों के अंदर जो कि कुछ ना कुछ सांप्रदायिक विचार रखते थे, उनको सबको ये लगा था कि हम कहीं ना कहीं गाँधी जी की हत्या में शरीक हो गए हैं, क्योंकि हमने, गाँधी जी ने हमें इतना समझाया पर हम नहीं समझे और उनकी जो इतने बड़े आदमी की जो इस तरह हत्या हुई है, कहीं हम सब उसके भागीदारी हैं। तो एक रिवल्शन हुआ था, एक कैथार्सिस हुआ था और तकरीबन 10 साल जो है हिंदुस्तान में सांप्रदायिक हिंसा नहीं हुई थी।
हम्म।
तो ये नहीं है। और वैसे भी जब तक हम राम जन्मभूमि मूवमेंट के टाइम तक आते हैं, उस तरह का बड़ा दौर नहीं, इंसिडेंट्स हुए, राइट्स हुए, पर दब जाते थे, ख़त्म हो जाते थे, नॉर्मल लाइफ चल पड़ती थी।
जी। राजनीति में, रोज की राजनीति में कांस्टेंट फैक्टर नहीं था।
नहीं थे, नहीं थे। और देखिए, सांप्रदायिक शक्तियां कौन थी? हिंदू कम्युनल फोर्सेस थे और मुस्लिम कम्युनल फोर्सेस थे और कुछ हद तक सिख कम्युनल फोर्सेस थे। ये तीन तरह के थे इंडिपेंडेंस के टाइम जो पावरफुल थे। अब जहाँ तक मुस्लिम कम्युनलिज्म का सवाल है, पाकिस्तान बनने के बाद वो तो ख़त्म हो गया कहानी, क्योंकि उनको तो स्टेट उन्होंने बना लिया अपना, और यहाँ पे जो उनके रिप्रेजेंटेटिव वगैरह थे वो बहुत कमज़ोर हो गए। तो मुस्लिम कम्युनलिज्म एक फोर्स नहीं रहा हिंदुस्तान में आज़ादी के बाद। हिंदू कम्युनलिज्म जो है उसका मेन इशू था, क्योंकि ये दो कम्युनलिज्म एक दूसरे से भिड़े थे partition के टाइम, इमीडिएटली आज़ादी के टाइम। पर वही गाँधी जी की हत्या के बाद, क्योंकि गाँधी जी की हत्या के साथ हिंदू सांप्रदायिक शक्तियों के नाम जुड़ गए थे, हिंदू महासभा का, rss का, किसी तरह से भी जो एक सस्पिशन था कि कॉन्स्पिरेसी जो है उसके पीछे कौन है, तो इसलिए इन ये एक तरह से लोग जो हैं वो खुद भी और दूसरे लोग भी उनसे आ, कुछ भी रिश्ता नाता रखने से लोग कतराते थे क्योंकि उनको एक तरह से गाँधी जी की हत्या के साथ उनका नाम जुड़ा था।
हम्म। हम्म।
तो ये कमज़ोर थे ये फोर्सेस।
गाँधी जी के जो ज़िंदगी के जो आखिरी का जो पीरियड था उसमें noakhali का एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान है।
जी। जी।
उसको ज़रा हमको कॉन्टेक्चुअलाइज करके बताइए कि गाँधी जी वहाँ गए, noakhali में रहे, उस इलाके में काफ़ी समय तक रहे, फिर वो हिंदुस्तान लौटे, हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, आज़ादी के दौरान वो कलकत्ता में रहे, दिल्ली नहीं आए, दिल्ली में आए जब हिंदू मुसलमान दंगे भड़के हुए थे, वो हिंदुस्तान सरकार के कुछ फैसले के खिलाफ अपने आखिरी भूख हड़ताल पे बैठे जनवरी 1948 में, और तब जाके उनकी हत्या होती।
जी।
तो एक सर्टन पूरा पीरियड है जो बहुत ही ड्रामेटिक, जिसमें बहुत सारे डेवलपमेंट्स हुए। noakhali को हमको जरा कॉन्टेक्चुअलाइज करके बताइए कि क्या महत्वपूर्ण है।
जी। देखिए, noakhali जहाँ तक noakhali का कैसे हुआ वो तो आपने पहले ही बता दिया कि अगस्त 1946 में डायरेक्ट एक्शन डे जो कलकत्ता में जो मुस्लिम लीग का कॉल था, जिन्ना का कॉल था, वो एक तरह से अपना एसर्शन दिखाना चाह रहे थे कि हम लड़के लेंगे पाकिस्तान और हम दिखा सकते हैं।
कलकत्ता में डायरेक्ट एक्शन का। जी जी जी
तो वो उसका ग्राउंड लेवल पे जो बहुत अनफॉर्चुनेट मैनिफेस्टेशन उसका ये हुआ कि एक नरसंहार हुआ और पहले एक तरफ से अटैक हुआ, फिर दूसरी तरफ से रिटेलिएशन हुआ, ले दे के दोनों कम्युनिटीज़ का बहुत बड़ा जो है
जी। लॉस हुआ।
मैसेकर हुआ आप कह सकते हैं।
हम्म
पर उसका ये था कि वो जो वायलेंस थी वो स्पिल ओवर करी।
हम्म
तो वो जो वायलेंस थी वो noakhali और तिपिरा का जो इलाका है जो कि कलकत्ते से दूर है, एक रिमोट एरिया है डेल्टा में, वहाँ पे भी मुस्लिम लीग स्ट्रांग थी।
हम्म।
तो एक तरह से आप ये कह सकते हैं कि डायरेक्ट एक्शन डे का ही वो नतीजा था। और वहाँ पे हिंदू
वो वहाँ पे अपना माइनॉरिटी जो मुस्लिम लीग था अपनी हेजेमनी को एस्टैब्लिश करना चाहते थे और पाकिस्तान के बिल्डअप के लिए वहाँ के माइनॉरिटी पे हमला किया ताकि उसके रेट्रीब्यूटिव एक्शन दूसरी जगह शायद कॉज हों।
हाँ। जी। जी हाँ। जी, और हुआ भी वही कि फिर बिहार में बहुत जल्दी जो है हिंसा फैल गई।
हुआ। जी।
तो ये जो अगर हम देखें अगस्त और फिर ये अक्टूबर और, और नवंबर, अर्ली नवंबर तक बिहार में भी था।
अक्टूबर से शुरू हुआ था। जी जी।
तो ये पीरियड जो था ये एक तरह से एक नया टाइप का फिनोमिनन हमारे सामने आता है जब रूरल एरियाज में कम्युनल वायलेंस बड़े पैमाने पे फैल रही है, पहले नहीं होता था।
हाँ, उस पीरियड को हम लोग देखते हैं तो हमको रिकॉर्ड्स मिलते हैं कि इवन दिल्ली के बहुत पास गढ़मुक्तेश्वर जो कि मेनली बहुत बहुत रूरल एरिया है, वहाँ पे सांप्रदायिक हिंसा का कोई उसके पहले 46 के पहले कोई इतिहास नहीं था।
जी, गढ़मुक्तेश्वर में भी एक हुआ था। जी। हाँ, हाँ। नहीं था। हाँ।
सडनली आपको ग्रामीण इलाकों में सांप्रदायिक हिंसा देखने को मिलती है।
हाँ। ये ये जो एक नहीं, बिल्कुल नहीं।
noakhali भी कोई बहुत बड़ा शहर नहीं था।
नोआ noakhali इनफैक्ट बहुत ही रूरल इलाका है और वहाँ पे हिंदू माइनॉरिटी थी और मुस्लिम मेजॉरिटी थी।
रूरल, हाँ। हम्म।
और एक जो बड़ी नई चीज़ यहाँ पे हमें देखने को मिली और जिसके खिलाफ और जिसने गाँधी जी को बहुत डिस्टर्ब किया, वो ये था कि जो रिलीजियस एलिमेंट्स थे
हम्म। जी। जी।
जैसे रिलीजियस फिगर्स जो थे वो इन्वॉल्व हो गए उसमें। और जैसे पहले जैसे होता है कम्युनल राइट्स होते रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि जो रिलीजियस फिगर्स हैं लोकल वो उसमें हिस्सा लेते हैं उसको बढ़ावा देते हैं। यहाँ पे देखा गया कि रिलीजन को यूज़ किया गया डायरेक्टली और रिलीजियस फिगर्स खुद इन्वॉल्व हुए। ये गाँधी जी को बहुत बड़ा धक्का लगा था।
जी।
और जब वो वहाँ गए, जो कि आपने खुद ही बताया कि चार महीने तक वो noakhali में रहे तो ये एक चीज़ थी जो बार बार वो उसके बारे में बात करते थे और रिलीजियस जो मौलवी वगैरह थे उनको डायरेक्टली बात करते थे।
जी। और उनको वो जब हम हम जब पढ़ते हैं तो हमें देखते हैं कि जब वो जाना चाहते थे ग्रामीण इलाकों में तो वहाँ के जो कम्युनल फोर्सेस थे तो वो बाकायदा कोशिश करते थे कि उनकी यात्रा को ब्लॉक किया जाए।
जी। हाँ। जी।
रास्ते में रस्तों को डेसिक्रेट किया जाता था, उसमें हाँ। गंदा फैलाया जाता था, लाशें फैलाई जाती थी ताकि गाँधी जी नहीं जा पाते थे।
जी। जी। इनफैक्ट मैं ये कहना चाहूँगी कि ये जो गाँधी जी का जो डिसीज़न था noakhali जाने का, उन्होंने जो अपने तरफ से भी समझाया और जो देखने को मिलता है, उनको ये कन्विक्शन हो गई कि अगर हम ये सांप्रदायिक हिंसा और सांप्रदायिक सोच जो है, जो कि अब गाँव में भी फैल रही है, रिमोट जगह में भी फैल रही है, अगर हम इसको नहीं रोक पाएँगे तो आज़ादी का कोई मतलब नहीं रहेगा।
जी।
और उन्होंने कहा भी कि मैं noakhali में जा रहा हूँ हिंदुस्तान की रूह को बचाने के लिए, उसके सोल की लड़ाई है ये, सिर्फ एक कोई हिंदू मुस्लिम की या एक जगह रोकने की दूसरी जगह रोकने की लड़ाई नहीं।
जी।
बार बार उन्होंने कहा noakhali में जो हो रहा है उसको अगर हम नहीं कर पाएँगे तो bengal नहीं बचेगा, bengal नहीं बचेगा तो हिंदुस्तान नहीं बचेगा। तो ये सिर्फ और ये सिर्फ हिंदुस्तान पाकिस्तान की बात नहीं थी। इनफैक्ट उन्होंने ये कहा कि मुझे ये भी कोई गम नहीं है कि अगर दो देश बनाने हैं बना लो, धर्म के बेसिस पे मत बनाओ कि भाई हाँ कि हम लोग आपस में रह नहीं सकते, हम एक सभ्यता है, हम एक लोग हैं, हम नेशन एक है, तुमने देश दो बनाने बना लो। यहाँ तक उन्होंने कहा कि कोई एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन है या आपके कोई और एम्बिशंस है, पर उनकी जो लड़ाई थी वो सोच के खिलाफ थी और सिर्फ हिंसा की नहीं, पर ये सोच कि हिंदू मुसलमान एक साथ रह नहीं सकते जो इतने सदियों से रहे हैं, ये गाँधी जी का एक डीप कन्विक्शन था और सिर्फ एक आइडियोलॉजिकल कन्विक्शन नहीं था, ये उनकी पूरी जिंदगी का अपना अनुभव था। साउथ अफ्रीका के दिनों से लेके उन्होंने हिंदू मुसलमान दोनों को साथ जोड़ के लड़ाई लड़ी थी और कभी उनको कोई फर्क नहीं दिखाई दिया था। उनके क्लोजेस्ट एसोसिएट जो थे वो मुस्लिम्स थे। हिंदुस्तान में जब खिलाफत मूवमेंट की उन्होंने नुमाइंदगी करी, उनको बुलाया खिलाफत वालों ने कि आप हमारे लीडर बनो।
जी।
एक रिलीजियस इशू है पर लीडर बनेंगे एक हिंदू बनिया महात्मा गांधी। आप ये देखिए कि वो माहौल क्या था। जो अली ब्रदर्स थे उनको वो अपने भाई से भी ज्यादा मानते थे। बाद में क्या होता है पॉलिटिक्स में वो अलग बात है, पर उनका जो अपना लाइफ एक्सपीरियंस था कि हिंदू मुस्लिम और ये हिंदुस्तानी सभ्यता की बात थी, एक पूरे सिविलाइजेशन की आ, उसको बचाने की बात थी।
मेरे ख्याल से जो जो एक बात जो मुझे याद है कि मेरे को मेरी मतलब एक बार पहले भी आपसे noakhali के बारे में चर्चा हो रही थी तो एक चीज़ जो उभर के आई थी कि जो तीन चीज़ें जो थी जो गाँधी जी ने जाके जो अपना पूरा जो मिशन noakhali अगर हम आज के मतलब युग में एक हेडलाइन देने की बात करें अगर मान लीजिए उस समय लाइव टेलीविज़न होता तो मिशन noakhali के नाम से स्क्रीन पे होता तो तीन मैसेजेस थी। एक तो ये कि भय हटाइए आप जाइए वहाँ जहाँ पे हिंसा हो रही है और जाके रोकने की कोशिश करिए।
हाँ। करेज।
दूसरा है कि जो हिंसा कर रहे हैं उसको बोलिए कि आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कबूल करिए।
हम्म। हम्म हम्म।
और तीसरी जो बात है कि राजनीति में नैतिकता को दोबारा से कैसे रिस्टोर किया जाए। ये तीन बातें मतलब बहुत मोटे तौर पे उभर के आई थी।
जी जी।
तो जरा इसके बारे में बताएँगे कि गाँधी जी का एग्जैक्टली पर्पस क्या था और उनको भय नहीं हुआ कि आखिरकार अगर हम हिंदू मुसलमान के कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं, noakhali में तो आखिरकार हिंदू हिंदुओं का नरसंहार हुआ था, तो गाँधी जी गए, उनको कोई भय नहीं हुआ, कोई ये नहीं कह सकता था कि आप हिंदू कम्युनल कम्युनलिज्म को प्रमोट कर रहे थे। अल्टीमेटली गाँधी जी का जो की जो हत्या होती है वो हिंदू कम्युनल फोर्सेस करते हैं।
देखिए, अब गाँधी जी ने जो noakhali में जो गए तो उन्होंने पहले तो अपने एग्जाम्पल के साथ ये सारी बातें जो है लोगों को, गाँधी जी का ये था कि वो सिखाते थे सिर्फ बोलने से नहीं, करके दिखाते थे।
जी। जी।
तो आप जाते हैं और बिल्कुल रिमोट गांव में रहते हैं, रोज़ एक एक नए गांव में आप जाते हैं। थोड़े दिन बाद उन्होंने सरकार को कह दिया कि मुझे पुलिस प्रोटेक्शन और मिलिट्री प्रोटेक्शन नहीं चाहिए, हटा लीजिए।
सरकार उसमें मुस्लिम लीग की थी और जो वायलेंस को हाँ।
मुस्लिम लीग की सरकार थी, उनको डर था कि अगर उनको कुछ हो जाए तो हमारा क्या बनेगा, क्यों गाँधी जी के ऊपर अगर वार हुआ।
हाँ, लेकिन लेकिन सरकार जो था वो तो राइट्स को उन्होंने परमिट किया एक तरह से।
परमिट, नॉट ओनली परमिट किया था, प्रमोट किया था।
हाँ,
मुस्लिम लीग के कार्यकर्ता उसमें पूरी तरह से मिले हुए थे और सुहरावर्दी के खुद के स्टेटमेंट्स वगैरह जो उस वक्त हैं वो बहुत ही मतलब भयानक <laughs> किस्म के आप कह सकते हैं।
पूरी तरह से शामिल थे। जी।
तो गाँधी जी ने जो दिखाया कि मैं आ रहा हूँ, मुझे अपनी जान की फिक्र नहीं है, मैं अपनी जान जो है दावे दाव पे लगा रहा हूँ। गांव-गांव पैदल चल के जाना, बहुत रिमोट एरिया था, जंगल का इलाका था, पानी, कांटे, मतलब किस तरह के जो रास्ते हैं जिनसे उनको चलना पड़ता चलता थी जी।
हम्म। हम्म। बरसात के बाद का पीरियड है अगर तो काफी जगह पे मतलब
और उन्होंने क्या किया कि उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपने जो लिविंग कंडीशंस थे उनको और भी जो है कठिन बनाते गए। तो पहले जो है वो गांव-गांव जा रहे थे, फिर उन्होंने एक गांव में कोई दो महीने, डेढ़ दो महीने रहे श्री रामपुर में, और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने जितने उनके साथी थे, मान लो तकरीबन दस लोग उनका जो ग्रुप था, उनको सबको भेज दिया।
हम्म। जी।
इंक्लूडिंग उनकी जो नीस थी उसको भी भेज दिया और कहा कि सिर्फ मेरा एक जो टाइपिस्ट है वो यहाँ पे रहेगा।
जी। वही रहेंगे।
तो उनके रोज़ की जो फैसिलिटीज़ है, खाना, देखभाल, वो सब भी उन्होंने, और एक झोपड़ी में एक गांव में वो रहते थे, आप समझ सकते हैं जो।
हम्म। जी जी।
और फिर उन्होंने जैसे जैसे चलते जाते थे, एक गांव से दूसरे गांव पैदल चलते थे, और लोग उनके रास्ते में मैला फेंकते थे, कांटे फेंकते थे, शीशे फेंकते थे, जैसे आपने कहा। तो उनका जवाब ये था कि उन्होंने अपने जो खड़ाव थे, उनके जो चप्पल थे जो वो पहनते थे, वो भी उतार दिए और ठीक है मैं नंगे पैर चलूंगा, आप मुझे कितना तंग कर सकते हो कर लो। तो वर्ड जो यूज किया गया है उस वक्त के उस उन गाँधी जी को उस फेज में डिस्क्राइब करने के लिए कि एक तरह से वो क्रूसिफिक्शन ऑफ द फ्लेश कर रहे थे, और वो ये देख रहे थे कि कितना सफरिंग मेरे ऊपर डाल सकते हो डालो, मैं तब भी उसमें से निकल सकता हूँ कि हाँ।
हम्म। मतलब इतना नैतिक तौर पे तुम गिर सकते हो।
और उस एग्जाम्पल नहीं, उनको और करेज की बात भी है, तो लोगों को अपने एग्जाम्पल से सिखा रहे थे कि देखो मेरे ऊपर भी तो पड़ रहा है मर में, हाँ बिल्कुल।
मैं मैं अगर सतहत्तर साल की उम्र में इतनी इतनी हिम्मत जुटा सकता हूँ तो आप क्यों नहीं कर सकते?
तो तब वो तब वो जाके जब गांव में जाते थे और खासकर महिलाओं से मिलते थे, और वहां पे बहुत एग्जाम्पल्स थे फोर्स्ड मैरिज के, कन्वर्जन के, महिलाएं डरी हुई थी, वो शाखा नहीं पहनती थी, सिंदूर नहीं पहनती थी पब्लिक में।
जी। जी।
तो जाके उन्होंने महिलाओं को कहा कि शाखा पहनो, जो कि निशानी है एक हिंदू बंगाली महिला की, और सिंदूर पहनो, एक असर्ट करो।
अपनी आइडेंटिटी को असर्ट करो।
इसलिए नहीं कि तुमने तुमको कोई रिलीजियस आइडेंटिटी असर्ट करने के लिए कोई उसमें बड़ी खूबी की बात है, पर जिस चीज को सप्रेस किया जा रहा है उसको तुम्हें रेजिस्ट करना है।
उसको तो बचा के रखना चाहिए।
और डर से मत करो, इस डर से कि हमें कुछ हो जाएगा, जो होगा उसको सहो, लड़ो। उस वक्त हिंदू महासभा बड़ी एक्टिव थी वहाँ उस एरिया में।
जी।
वो सरकार से ये मांग कर रहे थे कि हिंदुओं के लिए अलग कैंप बना दो, अलग एरिया बना दो, रिफ्यूजी कैंप, और उनको आर्म्ड प्रोटेक्शन दो। और गाँधी जी ने कहा अगर हम ये मान लेंगे कि लोग एक साथ रहे नहीं तो पाकिस्तान तो बन गया, दिल में बन गया तो बाकी क्या बचा।
तो तो क्या विभाजन वो ऑलरेडी एक्सेप्ट हाँ। जी।
तो अगर हम नहीं, हमको एसर्ट करना है। उन्होंने हिंदुओं को कहा वापस जाओ गांव में और रहो, एसर्ट करो अपने आप को। तो ये जो चीज आपने जो कही थी करेज वाली, फियरलेसनेस वाली, ये गाँधी जी की शुरू से ही ये बहुत बड़ी देन थी हमारे स्वतंत्रता आंदोलन को कि लोगों को उन्होंने सिखाया कि डर को भूल जाओ, अगर डर नहीं भूलोगे तो कोई लड़ाई नहीं लड़ सकता।
और जो और जो नरसंहार करता है वो अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी कबूल करे।
बिल्कुल। और लोगों ने कहा कि पीस कमिटीज बनाओ, उन्होंने कहा हाँ पीस कमिटीज बहुत अच्छी बात है। तो एक प्रपोजल ये था कि लोगों ने लोगों ने जो केस दर्ज किए हुए हैं, मामले दर्ज किए हुए हैं, जो ऑपरेसर है उसके खिलाफ, उनको हटा लिया जाएगा। नहीं कहा नहीं, या तो सामने आके अपनी वो गिल्ट मा, मांगे माने और माफ़ी मांगे और कहे कि ये मेरे से गलती हुई है। नहीं तो मामले हटाने की कोई बात नहीं है। जिसने जो किया वो अपनी ज़िम्मेदारी ज़रूर करेगा। तो ये नैम्बी पैम्बी पीस कमिटीज नहीं थे। ये भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि कई समय हम गाँधी जी को ऐसे प्रोजेक्ट कर देते हैं और वायलेंस नॉन वायलेंस के बड़े टफ इश्यूज़ यहाँ पे सामने आए। लोगों ने पूछा कि क्या हम वायलेंस से रेजिस्ट कर सकते हैं जब हमारे पे अटैक होता है? तो उन्होंने कहा कि देखिए आपको मैं तो ये कहूँगा कि नॉन वायलेंस मन में लेके आपको रेजिस्ट करना है पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है रेजिस्ट करना है।
जी।
आप बेशक अपनी जान दे दीजिए जान ले नहीं लीजिए पर जान दे दीजिए तो उसके लिए तो बहुत बड़ी करेज चाहिए।
जी। जी।
ये
मुझे मुझे एक चीज़ जो जानना है कि ये तो हुई बात noakhali में गाँधी जी क्या करते गाँधी जी जब noakhali में थे तो हम बोल बात कर रहे थे कि वहाँ पे आज के कॉन्टेक्स्ट में बोलेंगे कि क्रिया मतलब एक तरह से एक एक्शन हो रहा था।
जी।
उसकी प्रतिक्रिया जैसे आपने ज़िक्र किया बिहार में हमारे चर्चा में गढ़ मुक्तेश्वर की भी बात आई। हिंदुस्तान के बाकी इलाकों में जहाँ पे हिंदू मेजोरिटी थे वहाँ पे मुसलमानों पे प्रतिक्रिया वाली अटैक्स देखने को मिल रहे थे। उसके बारे में जो इस तरह की जो हिंसा भड़क रही थी गाँधी जी तो यहाँ नहीं थे तब तक कोई इंस्टेंट कम्युनिकेशन का युग भी नहीं था। फिर भी जब खबर उनके पास आई तो गाँधी जी की क्या प्रतिक्रिया होती थी क्या रिएक्शंस होते थे वो क्या कहते थे और वो जो एक सीमिंगली जो endless chain of communal violence है इसके खिलाफ उन्होंने क्या मतलब इसके बारे में उन्होंने क्या कहा?
देखिए सबसे पहले तो बिहार की खबर तभी आ गई थी जब वो noakhali में थे।
में थे।
जा रहे थे इनफैक्ट उन पर बहुत प्रेशर पड़ा noakhali जाने के पहले उसके बाद के खासकर मुस्लिम लीग की तरफ़ से उनको टॉन्ट किया जाता था कि आप यहाँ आ रहे हैं हिंदुओं को बचाने के लिए आप बिहार क्यों नहीं जाते जहाँ मुसलमानों को मारा जा रहा है?
हम्म।
तो गाँधी जी का जवाब ये
तो उनको कहा गया हुआ कि आप हिंदू हो आप तो हिंदू को ही बचाएँगे।
एग्जैक्टली, तो ये अटैक था उनके ऊपर। और आ, उनका जवाब ये था कि जहाँ तक बिहार का सवाल है वहाँ पे मैं जो भी इन्फ्लुएंस कर सकता हूँ मेरे वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है मैं यहाँ से ही कर रहा हूँ। और वो सच भी था क्योंकि बिहार में congress की सरकार थी और एक बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट था।
जी।
ज़रूर वहाँ पे हिंदुओं ने जो है अटैक करे पर सरकार का जो रवैया था वो मुस्लिम लीग की सरकार से बिल्कुल उल्टा था। वहाँ congress की सरकार थी और इंटरिम गवर्नमेंट में उस वक्त जवाहरलाल nehru प्रेसिडेंट थे मतलब जो प्राइम मिनिस्टर का पोजीशन बाद में थी।
जी। जी।
तो वो पूरी नहीं इन्वॉल्वमेंट की बात नहीं है।
तो स्टेट इन्वॉल्वमेंट नहीं था।
उन्होंने एक हफ़्ते के अंदर पूरे के पूरा सप्रेस कर दिया और राइट्स खत्म हो गए।
हम्म।
ये एक बहुत बड़ी खूबी थी इतना बड़ा रूरल इलाका था बिहार का और हज़ारों लोग उसमें इन्वॉल्व थे पर toughest possible action including military को लाके बॉम्बिंग करी गई ऐसे कि कम्युनल राइट को रोकना ही रोकना है और जो भी रिस्पॉन्सिबल है उनको पनिश करना है।
और टफेस्ट पॉसिबल और जवाहरलाल nehru अपनी पूरी कैबिनेट को लेके बिहार पहुँच गए और जैसे ये नोआखाली में बैठे थे वैसे दस दिन वो बिहार में रहे, बैठे नहीं रहे। वो खुद सारे रूरल इलाके में अपने कैबिनेट को लेके, जिसमें कृपलानी भी थे, जिसमें सरदार पटेल भी थे, सबको लेके वहाँ पहुँच गए। और पूरा हैंड्स ऑन उन्होंने जो है उसको कंट्रोल करने की कोशिश की और सक्सेसफुली की। एक हफ़्ते के अंदर पूरे एरिया को कंट्रोल में ले आए। गाँधी जी बाद में वहाँ खुद भी गए मार्च में, जब यहाँ से निकले फिर वो बिहार भी गए, बिहार भी पूरा उन्होंने टूर किया और लोगों को हिम्मत देने के लिए, खासकर मुझसे।
उसके बाद दिल्ली आए।
उसके बाद जो है कश्मीर भी गए, दिल्ली भी आए। तब तक तो मामला उधर पंजाब में हिंसा भड़क चुकी थी। तो देखिए एक ये पूरा दौर है फोर्टी सिक्स अगस्त से लेके सितंबर
उन्नीस सौ सैंतालीस की बात कर।
उन्नीस सौ सैंतालीस तक का। ये बहुत ही एक आ, आ, मतलब तरह तरह के जगहों में तरह तरह के कारणों के लिए अलग अलग पॉलिटिकल फॉर्मेशंस उसमें इन्वॉल्व थे। कहीं मुस्लिम लीग ज़्यादा इन्वॉल्व थे, कहीं rss वाले इन्वॉल्व थे, कहीं कोई इन्वॉल्व थे, मतलब तरह तरह के फॉर्मेशंस थे। सिख कम्युनल एलिमेंट्स भी इसमें काफ़ी प्रोमिनेंट थे।
हिंदू महासभा का बहुत बड़ा बहुत बड़ा रोल था।
हिंदू महासभा का बहुत बड़ा रोल था इसमें। कई जगह प्रिंसेस बहुत इन्वॉल्व थे, जो प्रिंसली फैमिलीज हैं उन्होंने भी प्रमोट किया।
जी। जी जी जी।
कुछ ये कि वो कंजर्वेटिव थे, वो चाहते थे कि हमारी स्टेट्स बच जाएं तो कम्युनल एलिमेंट्स को बढ़ावा देंगे तो हमारी जो है गद्दी वद्दी बच जाएगी।
जी। क्योंकि कई सारे नैरेटिव साथ साथ चल रही थी। एक तरफ तो कि क्या विभाजन होगा या नहीं होगा, अगर होगा तो किस प्रिंसिपल पे होगा।
चल रहे थे, चल रहे थे हाँ नहीं हुआ, बिल्कुल बिल्कुल। पर एक चीज जो इसमें एक एक साफ लकीर की तरह इस पीरियड में आपको दिखती है वो है गाँधी जी का जो पोजीशन है, उन जो बोलते हैं, जो करते हैं, noakhali से शुरू करके और जब तक उनकी हत्या नहीं की जाती, वो सिर्फ यही इशू को लेके हर जगह जाते रहते हैं। एक तरह से जिसे माउंटबैटन ने उनको कहा कि he was a one man boundary force, कि जो हमारी पूरी सेना नहीं कर सकी वो ये अकेला आदमी ने किया।
हम्म।
और वो किसके बाद उन्होंने कहा था, वो हमको बात करने की कोई bengal की बात है, बात बात करनी बहुत ज़रूरी है। वही सोहरावर्दी जो क्या कुछ नहीं कह रहे थे उनको noakhali के बारे में और कह रहे थे यहाँ से तुम जाओ बिहार में जाके बचाओ, वही सुहरावर्दी ने अगस्त जब एक हफ्ता रह गया आज़ादी का आने का था, और उस वक्त फिर कलकत्ता तो इंडियन पार्ट में आ जाना था और उनका पावर तेरह अगस्त को चला जाना था, तो ये डर था कि अब जो है कलकत्ते के हिंदू बदला लेंगे पिछले साल अगस्त में जो हुआ उनके साथ, कि अब नरसंहार होगा।
हम्म। जी जी। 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 तो तब गाँधी जी ने इंश्योर किया कि नहीं हो।
तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया गाँधी जी को कि आप यहाँ रहिए और कुछ करिए।
हम्म।
तो गाँधी जी ने गाँधी जी ने कहा रहूंगा, तुम मेरे साथ रहोगे, एक मकान में इकट्ठे रहेंगे हम, we will stay together, और finally Suhrawardy agreed.
और गाँधी जी रहे।
In fact Suhrawardy का काफ़ी बदला, उनके मेमोयर्स अगर आप पढ़ें तो उस पर पता चलेगा कि उनका काफ़ी सोचने का जो तरीका था और एक्ट करने रहे और गाँधी जी का हाथ पकड़ के उन सड़कों में, कलकत्ते की गलियों में वो पैदल चले लोगों को दिखाने के लिए कि अगर हम दूर थे, अगर हिंदू मुस्लिम की बात है, अब देखो अब तो हम एक साथ हैं।
तो वो रहे जब जब हिंदुस्तान पाकिस्तान आज़ाद हुए।
और फख्र की बात यह है कि 15 अगस्त 16 अगस्त जो भी वो पूरा पीरियड था, वहाँ एक हिंसा की घटना नहीं हुई, दो बल्कि फ्रेटर्नाइजेशन हुआ, लोग गले मिले, हजारों की तादाद, पाँच हजार पाँच हजार डेथ्स हुए थे एक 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 साल पहले वहाँ पे, कोई बहुत छोटी बात नहीं थी, और दोनों साइड में हुए थे खूब।
और ठीक एक साल पहले कलकत्ता में उतना बड़ा कम्युनल राइट्स हो हाँ। जी जी। जी।
वहाँ पे लोग जो है सड़कों में आके मीटिंग बड़े बड़े हजारों की कर रहे हैं और गले मिल रहे हैं। तो ये भी एक हमें समझने की बात है कि दोनों चीजें जो हैं इस पीरियड में कॉन्टेस्ट है, एक आप कह सकते हैं गुड और इविल का।
तो जी। तो गेन्स तो हुए।
<laughs> जी।
एक आखिरी सवाल यू नो हम लोगों का वक्त निकलता जा रहा है मतलब ख़त्म होने के दौर जा रहे हैं हम लोग। आखिरी सवाल जो आखिरी के जो 18 महीने थे गाँधी जी के ज़िंदगी में जो हम 18 महीने या कुछ महीने
जो भी
जुलाई अगस्त 1946 से लेके जनवरी 1948 में तो अगर कहें कि फाइनली हम लोग उसको उसका अगर बैलेंस शीट बनाएँ तो क्या वो एक लूजिंग बैटल फाइट कर रहे थे?
नहीं, मैं बिल्कुल नहीं मानूँगी। कैसे लूजिंग बैटल फाइट कर रहे थे? अब पाकिस्तान का जहाँ तक सवाल है वो तो मुस्लिम लीग को तो बदलते बदल नहीं सकते थे, जिन्ना की बहुत कोशिश की उन्होंने मनानी, अब जब अलग सरकार बन गई।
उनको तो चाहिए ही थी। जी।
पर जहाँ तक हिंदुस्तान का सवाल है, उनकी विक्ट्री इसमें थी कि हमारा बिल्कुल सेक्युलर कॉन्स्टिट्यूशन बना, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस बिल्कुल अनइंटरप्टेड रहा, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली अपना काम करती रही अकॉर्डिंग टू शेड्यूल।
जी।
1949 नवंबर में साइन हो गया कॉन्स्टिट्यूशन पे, 26 जनवरी को हो गए हमारे पहले इलेक्शन एक साल बाद हो गए।
जी। हम लोगों का संविधान एक्सेप्ट हो गया। बिल्कुल।
और विक्ट्री इलेक्शंस में जो कम्युनल पार्टीज थे बुरी, इतनी बुरी तरह कि उनको मेरे ख्याल 490 के करीब या साठ के करीब पूरे सीट्स थे, तो उनको 10 सीट मिले थे और 6% वोट मिला था।
वो हार गए बुरी तरह से। जी। जी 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 जी
तो इसका मतलब क्या है? और ये एडल्ट फ्रेंचाइज पे बेस्ड था, मतलब हर हिंदुस्तानी को वोट दिया गया था, चाहे वो गरीब से गरीब कुछ कुछ नहीं, कुछ भी नहीं।
जी। हिंदू महासभा और जनसंघ मिलके मतलब मुश्किल से उंगली पे आप गिन सकते थे कि कितने उनको।
तो इलेक्टरली जब लोगों को पूरी फ्रीडम थी उनको इलेक्ट कर, इसका मतलब ये सारा जो पीरियड था उस पे वो लोगों के अंदर अपना एक सद्भाव नहीं बना सके।
हम्म।
अगर बना सकते तो क्यों नहीं उनको वोट मिलते?
जी। तो गाँधी जी की जो मृत्यु हुई वो मतलब it was not for a lost cause not at all for a lost cause तो फाइनली तो आज के आज never lost तो आज के
Not at all, not at all. Such causes are never lost causes. For humanity, they are never lost causes.
तो आज के हिंदुस्तान में हम लोग फिर एक अजीब किस्म के क्रॉस रोड्स पे खड़े हैं, पता नहीं कौन किस दिशा में हम लोग जाएँगे। गांधीयन स्पिरिट को रिवाइव करना, खासतौर से नोआखाली के बाद से जो गांधीयन स्पिरिट को रिवाइव करना कितना ज़रूरी है?
बहुत ज़रूरी है। और आप उसका कंटेम्प्रेरी gandhi इज़ अलाइव उसका एग्जाम्पल मैं मैं बताती हूँ आपको कि अब नोआखाली में क्या हुआ।
जी।
जब अभी आ, वो इंसिडेंट्स हुए पूजा के टाइम, जो अटैक जो बांग्लादेश में जो अभी हुआ, उस
जी। बांग्लादेश में जो हुए जी, जिसको लेके हिंदुस्तान सरकार ने कुछ खास टिप्पणी नहीं की, आ, अपने पॉलिटिक्स को हिंदुस्तान के अंदर, जी।
पर बांग्लादेश के अंदर क्या हुआ, शेख हसीना ने उसको बहुत स्ट्रॉन्ग वर्ड्स में कंडेम किया है, अपने जो कहा है कि जो भी है उनको वो पनिश किया जाएगा।
जी,
पर उससे भी ज़्यादा हजारों लोग सड़क पे उतरे हैं वहां पे, मुसलमान, इसके खिलाफ इसके खिलाफ लोग सड़क पे उतरे हैं कि हिंदू माइनॉरिटी के साथ ये जो हो रहा है हम इसको टॉलरेट नहीं करेंगे।
उनके बड़े बड़े स्पोर्टिंग स्टार्स।
हमें उससे सीखना है। Today Gandhi was alive that day when the Muslims came out in Bangladesh to say we will not allow this to happen to the Hindu minority. Today we have to learn Gandhi, living Gandhi from there. We have to come out onto the streets and say हम हमारी मुस्लिम माइनॉरिटी को या कोई भी माइनॉरिटी को या कोई भी मार्जिनल सेक्शन के साथ ये नहीं होने देंगे। इस वक्त हमें गांधी वहां से सीखना पड़ रहा है।
ठीक है, धन्यवाद। मतलब आपने मतलब बहुत ही मार्मिक तरीके से इस बातचीत को ख़त्म की। तो ये थी मृदुला मुख़र्जी की सबसे बड़ी एडवाइस कि आज के हिंदुस्तान में जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है उसको सबसे ज़रूरी है कि वो बाहर निकले और बोले कि हिंदुस्तान की माइनॉरिटी पे हम हमला नहीं होने देंगे। वो अगर अपनी आइडेंटिटी को डिस्प्ले करना चाहते हैं तो वो उनका हक है, उसको हम प्रोटेक्ट करेंगे। ये मेजॉरिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। शायद गाँधी जी ने नोआखाली के दौरान फियरलेसनेस और रिस्पॉन्सिबिलिटी और मॉरलिटी को राजनीति में लाने की जो सीख थी उसको हमें सीखना पड़ेगा। धन्यवाद ये कार्यक्रम देखने के लिए।